नमस्ते दोस्तों। दोस्तों जैसा कि जो अपने पहली वीडियो बनाई थी कि भाई जो अपना आप बढ़िया रिजल्ट कैसे प्राप्त करें, उसमें मैंने जिक्र किया था कि breeding के ऊपर एक अलग वीडियो लाऊंगा। तो दोस्तों उसी के बारे में बात करेंगे कि आप अपने घर पर अच्छी ब्रीड कैसे तैयार कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी है, अगर आप जो फ्री टाइम है उसमें है तो भाई वीडियो को देख लीजिए, वरना बाद में आप इसको देख सकते हैं, अभी कोई ज़रूरी नहीं है। दोस्तों जो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता चलूँगा कि आप किस प्रकार से जो ब्रीडिंग है वो कर सकते हैं, और जो इसमें लिख रखा है, जो मैंने बता रखा है, उसका जो मेन मेन सार मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर भी दे रखे है, आप उसको भी पढ़ सकते हैं। ये नहीं कि आप वीडियो को देखें, वीडियो को स्टॉप करके अगर आपकी बात कोई भी बात समझ में नहीं आ रही तो आप डिस्क्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। एज it is जो बातें हैं जो मेन मेन है वो लिख रखी है। तो दोस्तों मैं अंकित यादव आपका इस वीडियो में स्वागत करता हूं, चैनल पर स्वागत करता हूं। वीडियो मेरे हिसाब से बिल्कुल भाई बढ़िया बनी है, पूरा जो नॉलेज है वो इस वीडियो के अंदर लगाया है। दोस्तों ब्रीडिंग सबसे पहले क्या होती है ब्रीडिंग, आप ये समझ लीजिए कि जो ब्रीडिंग होती है वो क्या होती है। तो ब्रीडिंग है दोस्तों वो नस्ल सुधार। आप एक भैंस लगा लीजिए आठ किलो, उससे बढ़ाते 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 आप चौबीस किलो तक आपके जो भैंस है वो ले गए। तो दोस्तों ये ब्रीडिंग है। आपने एक आठ किलो की ब्रीड से चौबीस किलो की ब्रीड वाली जो भैंसें है वो पैदा कर दी, तो दोस्तों इसी का नाम है ब्रीडिंग। अब ये है कि ब्रीडिंग कैसे करें। दोस्तों ब्रीडिंग आप चाहे आठ किलो की भैंस से शुरू कर सकते हैं, दस किलो की शुरू कर सकते हैं, बारह किलो वाले से शुरू कर सकते हैं। वो आपके फाइनेंशियल कंडीशन के ऊपर डिपेंड करेगा कि भाई आपकी फाइनेंशियल कंडीशन कैसी है, कि शुरू में आप किस भैंस से ब्रीड है वो बनाना चाहते हैं। और एक बात और है कि जो आप जो अपनी जो ब्रीड है वो किसके साथ एक्सप्लोर करना चाहते हैं। ज़्यादा फेवर आप मिल्क में दोगे या ज़्यादा फेवर आप ब्यूटी को दोगे। दोस्तों अगर आप मिल्क प्लस ब्यूटी दोनों के साथ अपनी जो बफेलो है उनको एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो आपके ऐसे बुलो आपको ध्यान होने चाहिए जो मिल्क प्लस ब्यूटी में उसका रिजल्ट बढ़िया रहा हो, उसके जो कटड़ियाँ हैं वो बढ़िया मिल्क दे रही हो, या उसकी जो ब्यूटी है वो भी बढ़िया आ रही है। दोस्तों ये तो हो गई कि आप ब्रीडिंग कैसे करें। अब ये डिपेंड करता है कि आप बुल को कैसे सेलेक्ट करें, बढ़िया बुल आपको कैसे पता चले। दोस्तों इसके बारे में भी एक जो डिटेल्ड वीडियो है कि अच्छे बुल का चुनाव कैसे करें, वो भी मैं ज़रूर बताना चाहूँगा आपको। या वीडियो है वो अलग आ जाएगी, आप एक बार मेन सुन लीजिए कि जो बढ़िया बुल है वो कैसे चुनाव करें। दोस्तों आपको देखना है कि आपको किस प्रकार के कट्टे कटिया चाहिए, उनकी ब्यूटी आए, रिंग सींग आए, बढ़िया हैवी वेट का आए, या हैवी आप लगा लीजिए हैवी मिलकर जो बफेलो आपकी बने। ज़्यादा आप फेवर दोगे कि भाई जो आपकी भैंस है वो बढ़िया दूध निकाले, मिल्क जो ब्यूटी है वो भी बिल्कुल ठीक ठाक हो कि भाई घर में अच्छी लगे कि कोई भैंस है वो खड़ी है। इसलिए दोस्तों आपको ऐसे बुलों का चुनाव करना पड़ेगा जो हैवी वेट में हो, बढ़िया उनकी ब्यूटी हो, मिल्क लाइन से हो।
तो ये तो हो गई ब्रीडिंग की बात। अब दोस्तों आते हैं ब्रीडिंग दो प्रकार की रहती है। ब्रीडिंग दो प्रकार की रहती है, एक इन ब्रीडिंग एक आउट ब्रीडिंग। और इन ब्रीडिंग आउट ब्रीडिंग का एक वीडियो एक्सप्लेन में बता रखा है जो अपने सुरजीत मलिक जी है उन्होंने, आप वो देख सकते हैं जाके। या वो इन ब्रीडिंग इन ब्रीडिंग है या आउट ब्रीडिंग है उनके बारे में आप अपना भी जिक्र कर लेते हैं। दोस्तों इन ब्रीडिंग इन ब्रीडिंग क्या होती है कि आप लगा लीजिए कोई भैंस है, उसका नाम है कुछ भी लगा लीजिए आप, ये नहीं भाई कोई भैंस का नाम लूँगा तो कई भाई कहेंगे कि भाई हमारी भैंस का नाम था। आप लगा लीजिए कोई भैंस ए है, उस भैंस ने एक कटड़ी को जन्म दिया, ठीक है भाई। और जो ए भैंस ने आपको सिमन लगवाया था वो आप लगा लीजिए कोई भी बुल है, यानी कि एक नंबर बुल का आपने सिमन लगवाया ए भैंस को, उसने एक कटिया को जन्म दे दिया, ठीक है, बहुत बढ़िया भाई कटिया को जन्म दे दिया। किसी दूसरे भाई ने एक नंबर बुल का सिमन वो अपनी भैंस पे लगवा लीजिए, उसने दे दिया कटड़ा, भाई बिल्कुल बढ़िया कटड़ा तैयार हो गया उस भाई का। आपकी ए भैंस ने जो कटिया दी है जिसका नाम आपने रख दिया जड़, और उस भाई ने उसका नाम रख दिया सत्ताईस नंबर, सत्ताईस नंबर बुल का सिमन आप उस कटिया के उसके रखवा दोगे। दोस्तों ये आ गई इन ब्रीडिंग। दोस्तों क्यों? क्योंकि इनका फादर है, फादर लाइन एक हो गई, चाहे मदर लाइन अलग अलग हो, फादर लाइन एक हो गई तो समझ लीजिए आपने इन ब्रीडिंग की है और आपके ने जो आगे आपकी नस्ल आएगी वो दूध में कमज़ोर आएगी, कच्ची नस्ल तैयार होगी। इस बात की आप गांठ बांध लेना। अब बात कर लेते हैं आउट ब्रीडिंग, और आउट ब्रीडिंग इसके आप अपोजिट लगा लीजिए। मैं सीधे सीधे शब्दों में यह कहना चाहता हूँ कि आप उन बुलों का चुनाव कीजिए जिनसे उस दूसरी कटिया कटड़ा है उसका कोई भी संबंध नहीं हो, पांच पीढ़ियों तक उसका कोई संबंध नहीं हो। दोस्तों ब्रीडिंग एक दिन में नहीं होती। ब्रीडिंग में जो कई भाई रहते हैं उनको तीस तीस पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस साल लग जाते हैं ब्रीड सुधारते सुधारते, परंतु जो ब्रीड है वो नहीं सुधर पाती। इसीलिए दोस्तों आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, आपके पास मनी बैकअप होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्या रहता है कि जो आपका आपने मुर्रा का सिमन लगवाया बढ़िया, आपकी मुर्रा ही भैंस है, परंतु आँख के अंदर तार आ जाता है, सफ़ेद उस पर निशान आ जाता है, इसलिए उनको वहीं डिसक्वालीफाई ब्रीड के अंदर उसको कर दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों आपका मनी बैकअप भी होना चाहिए, क्योंकि कई बार आप अपने जो कटड़िया है उनके ऊपर लाख लाख पाँच पाँच लाख रुपए लगा देते हो, परंतु कोई रिजल्ट नहीं मिलता। इसलिए मनी बैकअप तो होना ही होना चाहिए। अगर आपने ब्रीडिंग के लिए सोच लिया तो भाई मनी बैकअप को तो आपके पास होना चाहिए कि आपको दो से लेकर चार लाख तक का नुकसान भी हो जाता है तो आप उसको सहन करने की सहन शक्ति रखते हो कि भाई जो वीड जो आपकी बफेलो है या बुल है वो उसके कुछ कई बार हो जाता है कि भाई पशु है वो मर भी जाते हैं बीमारी के कारण, लगा लीजिए कुछ ऐसी इंसिडेंट भी हो जाती है, ऐसी घटनाएं भी हो जाती है जिनकी वजह से जो पशु है वो वही ख़राब हो जाता है। इसलिए मनी बैकअप होना ज़रूरी है। तो दोस्तों इन ब्रीडिंग की बात हो गई, आउट ब्रीडिंग की बात हो गई। अब कैसे करें कि भाई जो ब्रीड है वो धीरे धीरे सुधारे। आपने आठ किलो वाली भैंस के ऊपर सीमन लगवाया भाई, जिसकी माँ का रिकॉर्ड है पच्चीस से ज़्यादा, उस बुल की माँ का रिकॉर्ड है पच्चीस किलो से ज़्यादा, उस का सीमन आपने आठ किलो वाली भैंस पे लगवा लिया। ठीक है भाई, आठ किलो वाली भैंस ने दी katdi, ढाई पौने तीन साल के अंदर katdi ने जन्म दिया। katdi ने भाई फर्स्ट टाइमर में दूध दे दिया बारह से तेरह लीटर दूध। आपको क्या लगा? आपको सुधार लगा कि भाई बढ़िया जो katdi है उसने दूध अपनी माँ से बढ़िया दिया। तो दोस्तों आप बिल्कुल पॉजिटिव वे पे चल रहे हैं और आप बारह तेरह किलो उसने दूध दिया। अब आपको उस बुल की पेडिग्री से छोड़कर, चाहे उसकी लाइन में नहीं होना चाहिए दूसरा बुल है, आपको अलग बुल सेलेक्ट करना है बढ़िया रिकॉर्ड का। साथ साथ आपको ये ध्यान रखना है कि आप किस ब्रीड के ऊपर काम कर रहे हैं, मिल्क की वाली पे कर रहे हैं या खाली ब्यूटी ब्यूटी का आपको जो चाहिए या मिल्क ब्यूटी दोनों। ज़्यादातर किसान फेवर करेंगे मिल्क प्लस ब्यूटी के लिए। दोस्तों ऐसे बुल का चुनाव कीजिए, अब उस बुल से उसका कोई संबंध नहीं हो, साथ साथ उसको मिल्क प्लस ब्यूटी में बढ़िया उसने जो अपना नाम है वो हासिल कर रखा हो। उस बुल का सीमन आपने तेरह किलो चौदह किलो वाली katdi के लगाई दीजिए। बिल्कुल भाई उसने katdi दी, क्या पता कटड़ा भी दे, या आप एक मान पॉजिटिव वे में लगाते चलो katdi दे दी उसने, वो आपके ढाई पौने तीन साल में तैयार हो गए, उसने फर्स्ट टाइमर ने दे दिया सोलह सत्रह किलो दूध। भाई आपने यानी कि आप लगाते चलो कि बढ़िया आपकी जो कटियाँ हैं वो तैयार होती चली गई। इसलिए जो मेन बात है ब्रीडिंग में, ब्रीडिंग में मेन बात यही है कि उन बुलों का चुनाव कीजिए जिनसे उसके जो पहले वाला बुल है, यानी कि उसका जो पिता है या उसका दादा है, उससे कोई भी संबंध नहीं होना चाहिए, उसका दूर दूर तक। ऐसे बुलों का आप इस्तेमाल कीजिए जिनसे आपकी कटिया भी बढ़िया आएगी और उसका जो ब्रीड है वो धीरे धीरे बढ़िया चलती चली जाएगी। दोस्तों ऐसे में आपको लगभग मैं कह सकता हूँ कि तीस पैंतीस साल लग सकते हैं, क्योंकि तीन साल में एक कटिया तैयार होती है, उसके बाद आपने फिर करवाया, फिर दूसरे तीन साल में दूसरी, छः साल बीच में कोई कट्टा भी दे दिया, कई बार दो दो कट्टे भी दे देती है। तो आप लगाए कोई भाई लगा लीजिए उसके किसी बुल के पेडिग्री में पहले सफ़ेद निशान था, आपकी कटिया के सफ़ेद निशान आ गया, आप उसको डिस्क्वालीफाई वहीं की वहीं करोगे तो भी आपको लगा लीजिए नॉर्मल नॉर्मल पच्चीस साल तो कम से कम ब्रीड सुधारते सुधारते लग जाएंगे, जब आपके सामने जो बिल्कुल प्योर ब्रीड आएगी वो आएगी। ये नहीं कि आपने पहली बार सीमन लगवाया उसके जो गुण है वो सारे के सारे उस कटिया में आ गए, ये नहीं भाई माँ के भी आएंगे।
माँ के फादर के भी आएंगे, जो आपकी जो बुल है उसके तो आए आएंगे, साथ में वो फादर की माँ की भी बुल जो है उस लाइन उसके भी गुण उसमें आएंगे। तो दोस्तों आपको लगभग वेट करना पड़ेगा, ये नहीं कि भाई आज ही सीमन लगवाया उसने दस महीने बाद कटिया दे दी, तीन साल बाद आप उसको आप कह दे भाई मैंने बहुत ही बढ़िया ब्रीड तैयार कर ली है, ऐसा नहीं है दोस्तों। तो आपको लगना चाहिए कि भाई जो मैंने ब्रीड तैयार की है, आपको मतलब खुद विश्वास आ जाएगा कि भाई बहुत ही बढ़िया जो कटड़ा है या कटिया है वो मैंने तैयार की है। आपने भैंस तैयार कर ली छब्बीस किलो वाले की, ठीक है भाई छब्बीस किलो दूध आपकी भैंस निकाल रही है, बढ़िया प्रदर्शन कर रही है, मेले पे मेले जीते जा रही है। आपने कटड़ा उसका तैयार करे, अगर आप कटड़े भी तैयार करना चाहते हैं तो भी उसी भैंस का तैयार कीजिए जिसका आपको अपने ऊपर विश्वास हो कि भाई मैंने इसका पूरा हिसाब किताब रख रखा है। दोस्तों आपको पूरा रिकॉर्ड लेके चलना पड़ेगा, ये नहीं कि भाई तीन बुलों के अलग अलग सिमन लगा लीजिए भूल गया चौथा बुल कौन सा था, ऐसा नहीं है। बिल्कुल पूरा रिकॉर्ड आपको लेकर चलना पड़ेगा, जिससे जो आपकी भैंसें हैं वो बढ़िया दूध देंगी, बढ़िया नस्ल सुधार होगी। और जो कच्ची नस्लें हैं, जो अविकसित नस्लें हैं ब्रीड में, वो धीरे धीरे अपने आप ख़त्म होती चले जाएगी और एक दिन ऐसा दिन आएगा।